Assalamualaikum दोस्तों जैए CPA marketing का part 2 आज की वीडियो में हम discuss करेंगे कि CPA marketing और affiliate marketing में क्या फर्क है दोस्तों जो बाकी डीटेल है वो मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा लेकिन ये जो चीजे हैं ये सीखना बहुत ज़्यादा जुरूरी होती है अगर आप CPA मार्केटिंग का कोर्स कर रहे हैं तो ये चीजें आपको जहन में रखना बहुत ज़्यादा जोरी है कि affiliate marketing और CPA marketing में वाज़े फर्क है affiliate marketing में basically क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ मिसाल के तोर पर आप affiliate marketing में कोई भी services या products को आपको promote करना पड़ता है logo तक पहुचाना पड़ता है ठीक है लेकिन logo तक पहुचाने के साथ साथ उन लोगों को जब वो लोग इस चीज़ को buy करेंगे ठीक है तब भी आपको commission मिलेगा यानि आपको किसी चीज़ को sale करवाना पड़ेगा तब भी आपको उसमें से commission मिलेगा ठीक है आपकी चीज़ buy हो जाती है तब भी आपको commission मिलेगा वरना आपको एक रुपे का भी commission नहीं मिलेगा अब आजाते हैं हमारा CPA marketing उसमें क्या होता है CPA marketing में कोई भी product हो सकता है कोई भी service हो सकता है लेकिन इसमें हमें sale नहीं करना पड़ता इसमें क्या करना पड़ता मिसाल के तोर पर मैं आपको समझा जाता हूँ मिसाल के तोर पर एक company है जो के चाहती है के उसके वेबसाइट पर लोग आकर sign up करें खाली sign up तो वो क्या करेगी CPA network को जाएगी वहां पर अपना जो भी offer है उसको list करवाएगी हम क्या करेंगे उस चीज़ को उन लोगों तक पहुंचाएंगे जिनकी इनको ज़रुत है तो जैसे ही कोई उस website पर sign up करता है sign up जैसे ही कर लेता तो आपको पैसे मिल जाते है ठीके आपको commission मिल जाता है अपर एक action होता है कोई भी product वगयरा sale नहीं होता जहां पर selling नहीं होती या पर एक action होता है ठीके एक particular action होता है जिसके तेहत आपको commission मिलता है तो उमीद है आपको CPA marketing and affiliate marketing का फरक पता चल चुका होगा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कीजिएगा निस वीडियो जो होगी उसमें हम CPA marketing की जो types है ठीके उसके बारे में discuss करेंगे